हेलो गाइस, आज का वीडियो में तो मेल और female में डिफरेंसेस बता रहा हूँ बेटास में। तो वीडियो बिना स्किप करते लास्ट तक देखिए। तो मैं ये डिस्प्ले एक्वेरियम में तो मैं डाल के बताता हूँ मेल और female को। तो पहले तो अपन female को लेते हैं। तो ये जो राइट साइड का है वो female है और लेफ़्ट का जो है female है, male है। तो मैं अब female को तो पकड़ रहा हूँ। चलो female को तो अभी डिस्प्ले टैंक में तो डाल लेते हैं। और female में जो है एक female का जो है स्ट्रक्चर कैसा होता है वो अब मैं एक्सप्लेन करता हूँ। तो वीडियो तो लास्ट तक देखिए। तो female जो है थोड़ा बहुत male से कलर तो थोड़ा डिम होता है। और ये जो female है डेल्टा क्राउन टेल का female है, परफेक्ट ओ तो नहीं होता है, तो थोड़ा बहुत तो कलर डिम होता है इसका। तो तो इसको अच्छी तरह से देखे तो अपन को एक्सपोर्ट नज़र आता है अपन को। और female जो है male से थोड़ा बहुत छोटा होता है और female की बॉडी जो है male बॉडी से थोड़ा बड़ा होता है, पूरा आ, पूरा अडल्ट female का। तो तो ये तो पूरा अडल्ट female तो नहीं होता है, ये तो अब थोड़ा छोटा female है। तो इसको तो एग्स तो रेडी हो गए इसके पेट में, अपन इसको ब्रीड भी कर सकते हैं अब अब। तो अच्छा देखे तो अपन को तो एक्सपोर्ट नज़र आ रहा है, तो वहाँ देख सकते हैं वो जो है एक्सपोर्ट है female का। तो वो एक्सपोर्ट से जो है वो एग्स रिलीज़ करता है जब मेटिंग हुए जब। तो female का स्ट्रक्चर तो थोड़ा बहुत नीचे जो है थोड़ा बहुत ऐसा फुला हुआ रहता है जब female जब female में अंडे है जब। तो टॉप व्यू भी देख सकते हैं अपन को, male से भी थोड़ा मोटा दिखता है female तो। और male फिन्स जो है बहुत छोटे होते हैं female के, कभी भी male के उतना बड़ा तो नहीं होते। तो मैं अब female को तो निकाल दे रहा हूँ और अब मैं male को डालता हूँ। तो ये ये तो female था, तो अब मैं इसको तो छोड़ देता हूँ। तो देख सकते हैं मैं अभी भी, हाँ देख सकते हैं एक्सपोर्ट तो दिख रहा है अभी भी। तो female में जो है कभी भी एक्सपोर्ट दिखता है और जब ब्रीडिंग का प्रोसेस होते हैं होता है ना, तो जब female का एक्सपोर्ट जो है अभी थोड़ा नीचे हो जाता है। जब अपन female रेडी टू ब्रीड है बोल के सोच सोचना है, तो जब ब्रीड भी हो जाता है अच्छी तरह से। तो ये तो देख सकते ये तो एक थाई फ्लैग में मिक्स मिक्सड कलर है, तो इसको तो थाई फ्लैग्स बोल थाई फ्लैग बोल के ही बोलते हैं नॉर्मली। लेकिन ये परफेक्ट थाई फ्लैग तो नहीं होता है, लेकिन ये स्ट्रेन तो ओ एच एम बोल के बोलते हैं।
और शॉपकीपर्स तो फुल मून बोल के बोलते हैं इसको, लेकिन मैं तो ओ एच एम बोल के ही बुलाता हूँ। तो ये जो है परफेक्ट ओ एच एम male है और इसके साथ मैं female भी दिखा रहा हूँ बाजू लगा के। तो ये देख सकते हैं male जो है female से बहुत बड़ा होता है और फिन्स जो है female से ट्रिपल या फोर टाइम्स ज़्यादा फिन्स होते हैं इसको। और परफेक्ट ओ एच एम का फिन जो टेल का फिन जो रहता है वो एकदम 180 डिग्रीज प्लस होता है टेल। तो डी शेप से भी थोड़ा बहुत ज़्यादा ही होता है जब परफेक्ट ओ एच एम है तो। ओ एच एम की फुल फॉर्म जो है ओवर ऑफ मून बोल के फुल फॉर्म है उसका। तो ये देख सकते हैं मैं male male और female को तो एक साथ डाल के दिखा रहा हूँ। तो देख सकते हैं male तो कभी भी फ्लेयरिंग करते ही रहता है female को देखे तो, या कुछ अभी एक Betta को देखे तो। तो female male के जो है गिल्स ओपन कर, male जो है गिल्स जो है बहुत अच्छी तरह से ओपन करता है और बहुत बहुत देर गिल्स ओपन करके रखता है। और female जो है वैसा तो नहीं करता है, वो एक बार फ्लेयर करके फिर से चले आता है। तो देख सकते हैं male को male को तो एक्सपर्ट होता नहीं है और female को तो एक्सपर्ट पक्का होता है। तो ये देख सकते हैं ये जो female है मेरे पास बहुत ही पुराना female है और बहुत ही जेंट साइज़ का female है। देख सकते हैं male male परफेक्ट male के उतना है और male से भी थोड़ा बहुत बड़ा ही है। ये कैमरा में तो उतना अच्छा नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन male से बहुत ही बड़ा है। तो ये साइज़ का female तो अपन ब्रीड तो कर नहीं सकते, लेकिन अपन इसको तो प्लाकार्ड से डाल सकते हैं, लेकिन ओ एच एम से तो ब्रीड नहीं होता है। female जो है male को मारने के चांसेस बहुत होते हैं ये साइज़ में तो। तो अपन female तो थोड़ा छोटा ही चुन लेना है ब्रीडिंग के लिए तो। तो male के उतना तो female है तो बहुत ही मुश्किल है ब्रीडिंग में, तो छोटा सेलेक्ट कर लिए तो बहुत अच्छा होता है। तो ये देख सकते हैं ये भी female ही है और ये जो है female वो परफेक्ट ओ एच एम का female है। तो इसका टेल जो देख सकते हैं 180 डिग्री प्लस है। पीछे की तरफ, सामने की तरफ इसके टेल जो है सामने की तरफ बेंड हुए सो है, तो उसको जो है परफेक्ट ओ एच एम बोल के बोलते हैं। तो चलो guys, thanks for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में।